मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience चैनल पर। St. Xavier's College Ranchi का सीट मैट्रिक्स देखेंगे और फर्स्ट प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट के लिए कितना कट ऑफ जा सकता है 2022 में, ये भी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर एक नॉर्मल गवर्नमेंट कॉलेज या फिर जो गवर्नमेंट फंडेड कॉलेज होता है उसमें इंटरमीडिएट का जो मैक्सिमम इंटेक कैपेसिटी होता है वो 1000 से लेकर के 2000 तक होता है, ठीक है। वो डिपेंड करता है कोर्स पर भी, कॉलेज का लोकेशन पर भी। तो यहाँ पर हमारा संत जेवियर कॉलेज में रेगुलर क्लास होता है और 75% अटेंडेंस मैंडेटरी मांगा जाता है, इसीलिए यहाँ मैक्सिमम जो इन इसका इंटेक है वो 1000 भी नहीं जाता है। मैक्सिमम आप 800 कह सकते हैं, 600 कह सकते हैं, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं जाता है इसका। तो ये हमारा हो गया सीट का। अब देखते हैं सीट का डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर आ, संत जेवियर कॉलेज ने कैसे करके रखा है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आईएससी का। आईएससी में बायो का बात करते हैं। बायो का दो सेक्शन होगा, पहला मॉर्निंग होगा और दूसरा इवनिंग होगा। आपका हर एक सेक्शन में 150 स्टूडेंट को लिया जाएगा, तो टोटल सीट हमारा 300 के आसपास रहेगा। देखिए ये एग्जैक्ट नंबर नहीं है, ये कम और ज़्यादा भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है कॉलेज अथॉरिटी पर कि वो कितना लेना चाहते हैं, ठीक है, कितना एप्लीकेशन आया है और वो कितना लेना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब बात कर लेते हैं ये मॉर्निंग और इवनिंग क्या होता है। दो बैच बनाया जाता है, एक मॉर्निंग होता है और एक इवनिंग बैच होता है। मॉर्निंग बैच का जो टाइमिंग है वो सुबह 7 बजे से शुरू हो सकता है, ठीक है। हो ज़रूरी नहीं कि 7 बजे ही शुरू होगा, उसके बाद भी शुरू हो सकता है, लेकिन जो लोवेस्ट जा सकता है सुबह, एकदम सुबह, वो 7 बजे तक रहेगा और मैक्सिमम जो जाएगा इसका ड्यूरेशन वो 2 बजे तक आपका जाएगा। और इवनिंग बैच का है वो जो स्टार्टिंग टाइमिंग है इसका वो 10 बजे जा सकता है। 10 बजे कोई भी रूटीन बनेगा, 10 बजे से नीचे का नहीं रहेगा, 11-12 से स्टार्टिंग रहेगा क्लास, ठीक है। और ये मैक्सिमम आपका 5 बजे इवनिंग तक जाता है। तो सिंपली समझ लीजिए कि मॉर्निंग बैच वाले को सुबह क्लास करना पड़ सकता है और इवनिंग बैच वालों का क्लास जो है इवनिंग तक ख़त्म होगा, यही इसका मीनिंग होता है। अब यहाँ पर मैथ वाले का देख लेते हैं। मैथ वाले में जो है ज़्यादा स्टूडेंट का इनटेक लिया जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले मॉर्निंग और इवनिंग बैच है, उसमें भी दो गो सेक्शन है, section A section B, section A section B. तो यहाँ पर दोनों में सेक्शन ए और सेक्शन बी रखा गया है और यदि सब में डेढ़ सौ डेढ़ सौ के हिसाब से यदि हम रखें तो 300 यहाँ और 300 इवनिंग में 600 के आसपास हमारा सीट डिस्ट्रीब्यूशन जाता है। फिर से मैं बता रहा हूँ, ये कॉलेज अथॉरिटी पर डिपेंड करता है कि वो कितना इंटेक लेना चाहते हैं।
अब कॉमर्स का बात कर लेते हैं। कॉमर्स में हमारा सबसे पहले मॉर्निंग बैच और दूसरा इवनिंग बैच डिस्ट्रीब्यूट होगा। इसमें भी सेक्शन ए सेक्शन बी होगा, इसमें भी ए और बी सेक्शन होगा। अब यहाँ पर भी सेम मैथमेटिक्स के जैसा 150, 150, 300, 150, 150, 300 और टोटल सीट हमारा 600 के अराउंड रहेगा। जो एवरेज हमेशा हर सेशन में लेता है उसका एवरेज निकाल के मैं यहाँ पर दिया हूँ। कम ज़्यादा होते रहता है हर ईयर, जैसा एप्लीकेशन आता है कॉलेज वालों को जैसा लगता है इतना बच्चा लेना चाहिए उसके हिसाब से वे लेते हैं। अब आर्ट्स वाले बच्चों का देख लेते हैं। यहाँ पर भी मॉर्निंग और इवनिंग बैच डिस्ट्रीब्यूट होता है, section A section B section A section B, और यहाँ पर मैक्सिमम ये इंटेक 200 तक भी ले जाते हैं, ठीक है, तो 200 तक भी जाता है। तो यहाँ पर आपका मॉर्निंग में 400, इवनिंग में 400, ऑलमोस्ट 800 मैक्सिमम यहाँ पर इंटेक्ट ये लेते हैं। तो ये हमारा सीट मैट्रिक्स होगा कि एवरेज ये कितना लेते हैं, इसे कम भी ले सकते हैं एक दो सौ और एक दो सौ ज़्यादा भी ले सकते हैं, ये कॉलेज अथॉरिटी पर डिपेंड करता है। अब यहाँ पर फर्स्ट प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है और मैं भगवान नहीं हूँ कि हंड्रेड परसेंट सही हो जाऊँगा, मैं पूरी तरह से भी गलत हो सकता हूँ और थोड़ा मोड़ा सही भी हो सकता हूँ, या हो सकता है कि पूरा सही भी हो जाऊँ, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए कट ऑफ का बात करते हैं। जब आईसी मैथ का बात कर लेते हैं सबसे पहले, तो जब मैंने रोल नंबर देखा, रोल नंबर वाइज यदि मैं देखता हूँ तो मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड जो एप्लीकेशन गया है मैथ के लिए, और सीट हमने कैलकुलेट कितना किया है 600, तो 600 कैलकुलेट किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो लिखा है जनरल के लिए 90 और ओबीसी के लिए 80, एसटी के लिए 70 और एससी के लिए 75 जो है सो मैंने ये दिया है, फर्स्ट लिस्ट के लिए दिया है। इसका मतलब है इतना नंबर आप स्कोर किए हैं तो 100% सिलेक्शन होगा ही। इसे 10-5 नंबर कम करके भी आपका सिलेक्शन हो सकता है फर्स्ट लिस्ट में ही, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि 10-5 नंबर कम करेंगे तो सेकेंड लिस्ट में ही हो जाएगा, हो सकता है कि जनरल को 80 से भी उठा लिया जाए। काफ़ी सीट है और बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन भी नहीं आया है, तो पैनिक नहीं होना है। और यहाँ पर एक लिस्ट भी नहीं आएगा, सेकेंड लिस्ट भी आएगा, थर्ड लिस्ट भी आएगा, तो इसका भी आप ध्यान रखें। थर्ड लिस्ट आते आते बहुत लो नंबर से भी बच्चों को उठाने लगता है। अब नेक्स्ट है हमारा साइंस बायो। साइंस बायो का है, यहाँ पर टोटल एप्लीकेशन मैंने रोल नंबर वाइज का काउंट करके देखा तो 2000 के ऑलमोस्ट जा रहा है, और सीट जो है हमारा ये 300 है, 300 हमारा सीट है। तो आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं 85, 75, 70 और 72 आप देख सकते हैं। ई डब्ल्यू एस किसी ने भरा है तो जनरल में डालेंगे, O B C one, O B C two को इसी में मैंने डाल दिया है, और बाकी स्पोर्ट वगैरह का जो भी है उसका स्पेशल रिजर्वेशन मिल जाएगा, उनको टेंशन नहीं है, उनका एडमिशन तो फिक्स ही है।
तो यहाँ पर भी आप दस पाँच नंबर कम कर सकते हैं फर्स्ट लिस्ट के लिए भी, और सेकेंड और थर्ड लिस्ट तो आएगा ही। तो यहाँ पर नेक्स्ट हम आईकॉम का बात कर लेते हैं। आईकॉम का जो हमारा एप्लीकेशन है एक हज़ार के ऑलमोस्ट गया है और सीट जो है छः सौ है। तो हमको ये जो मैंने लिखा है ये भी मुझे ज़्यादा लग रहा है, इससे भी कम में सबको उठा लिया जाएगा। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट का एडमिशन हो जाएगा, क्योंकि अप्लाई भले ही एक हज़ार स्टूडेंट ने किया है, इसमें से दो सौ तीन सौ बच्चों ने पहले ही किसी अदर कॉलेज में एडमिशन ले लिया होगा। तो यहाँ पर कॉमर्स वालों को चिंता करने का ज़रूरत नहीं है, सबका ऑलमोस्ट एडमिशन हो जाएगा। अब आईए का भी बात कर लेते हैं। आईए में भी जनरल में यहाँ पर सत्तर रखा है मैंने, ओबीसी साठ और एसटी और एससी पचास और पचपन है। यहाँ पर एप्लीकेशन जो है एक हज़ार के आसपास गया है और आठ सौ सीट ये ले सकते हैं, मैक्सिमम कैपेसिटी इनका है आठ सौ ये ले सकते हैं और रेगुलर क्लास करवा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको भी घबराने का ज़रूरत नहीं है, एक हज़ार में तो दो सौ तीन सौ बच्चों ने पहले ही कहीं ना कहीं एडमिशन ले ही लिया होगा। तो आर्ट्स वाले का भी ऑलमोस्ट जितना भी एग्ज़ाम में अपीयर हुआ है सबका नामांकन हो ही जाएगा। आप फी का प्रिपरेशन रखें और परेशान ना होएं। तो ये एनालिसिस है मेरा, और ये कम्प्लीटली गलत भी हो सकता है, कम्प्लीटली सही भी हो सकता है। आपने कहा तो मैं अपने एक्सपीरियंस से, नॉलेज के अनुसार आपको यहाँ पर एनालाइज करके दिया है। Thank you, signing off.